था, स्ट्रेस और strain को समझने का कोशिश किया था। आज उसी से रिलेटेड एक numericals को हम लोग लेते हैं और इसे बनाने का कोशिश करते हैं। पहले आइए क्वेश्चन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि a rod has a radius of 100 millimetre and a length of 10 centimetre. या 100 newton force compresses along its length. Calculate the longitudinal stress developed in the rod. Question आप पहले दो बार पढ़िए, दो बार पढ़ने के बाद यह समझने का कोशिश कीजिए कि क्वेश्चन क्या कहना चाहता है। हमने स्ट्रेस पढ़ा था, स्ट्रेस में हमने लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस को भी देखा था। लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस बेसिकली लेंथ से रिलेटेड था। हमने उस लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस के अंदर पढ़ा था टेंसाइल स्ट्रेस और कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस। टेंसाइल स्ट्रेस और कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस ये दोनों बेसिकली लेंथ के इंक्रीजमेंट और लेंथ के डिक्रीजमेंट के कारण से जो स्ट्रेस हो रही थी, हमने उसको अच्छे से जानने का कोशिश किया था। तो ठीक क्वेश्चन को पढ़ने के बाद आप पहले ये कंक्लूजन निकालिए कि क्वेश्चन हमसे पूछ क्या रहा है, क्वेश्चन हमसे चाहता क्या है। तो क्वेश्चन में दिया हुआ है कि जैसे ये एक रॉड है, मान लीजिए कि ये एक क्या है, रॉड है, जिसका रेडियस, मतलब ये इस क्रॉस सेक्शन को हम देख रहे हैं, ये कैसा है, सर्कुलर है, और इसका रेडियस, जो रेडियस है वो कितना है, 100 मिलीमीटर का है। और फिर एक लेंथ, मतलब इसी रॉड का, इस रॉड का लेंथ कितना है, तो 10 सेंटीमीटर है। इस रॉड पर क्या किया हम लोग, फोर्स लगाए, इधर से मान लो फोर्स अप्लाइड कर रहे हैं और इसको कंप्रेस करना चाहते हैं, इधर से फोर्स लगा है, कितने का फोर्स लगा है, 100 न्यूटन का। जब 100 न्यूटन का फोर्स इस पे अप्लाई कर रहे हैं, इसको जब हम लोग इधर से कंप्रेस करना चाह रहे हैं, तब क्या होगा कि इसके अंदर एक स्ट्रेस डेवलप होगा। और हम लोग जानते हैं कि लेंथ का इंक्रीजमेंट या डिक्रीजमेंट के कारण से जो भी स्ट्रेस डेवलप होता है उसको लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस कहते हैं। ठीक है, तो यही पूछ रहा है कि जब इधर से हम लोग कंप्रेस करेंगे, फोर्स अप्लाइड करेंगे, तो इसके अंदर जो भी स्ट्रेस डेवलप होगी वो स्ट्रेस कितनी होगी। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन में जो दिया हुआ है आप उसको नोट कीजिए। क्वेश्चन में पहले क्या गिवन है, क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है रेडियस है, रेडियस कितना है, 100, तो रेडियस है 100 मिलीमीटर। ये मिलीमीटर में है, इसको आप लोग मीटर में चेंज कीजिए। मीटर में चेंज कैसे करते हैं, मिलीमीटर से मीटर में चेंज करने के लिए क्या करते हैं, 1000 से डिवाइड देते हैं, ये 1/10 मीटर होगा। लेंथ, बेसिकली लेंथ का यहाँ कोई यूज नहीं है, फिर भी अगर क्वेश्चन में दिया हुआ है तो आप इसे लिख लीजिए।
फोर्स कितना दिया हुआ है, फोर्स दिया हुआ है 100 न्यूटन का, ठीक है। हमको चाहिए stress, stress equal to question mark. हम लोग क्या जानते हैं, we know that stress equal to क्या होती है, हमने पढ़ा है, stress equal to applied force by area. Force कितना है, फोर्स है 100 न्यूटन का, और एरिया, इस क्रॉस सेक्शन का एरिया, एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, ये क्रॉस सेक्शन सर्कुलर है तो इसीलिए सर्कल का area pi r square, circle का एरिया। अब क्या करना है कि हमें सिर्फ वैल्यू पुट करनी है और कुछ नहीं। यहाँ लेंथ का कोई यूजेज नहीं था क्योंकि एरिया में लेंथ नहीं आती है, ठीक है। तो हम इसे यहां से रब करते हैं, stress equal to 100 by pi r square, pi का वैल्यू 22/7 या 3.14 भी आप ले सकते हैं। रेडियस कितना था 1/10, इसका स्क्वायर, ये क्या आएगा, ये 100 बाय 22/7 इंटू 1/100, ये ऊपर चले जाएगा और ये 100 भी ऊपर चला जाएगा, 100 into 100 into 7 by 22। इस चीज को आप ऐसे भी लिख सकते हैं 22। स्ट्रेस है, स्ट्रेस का ऐसा यूनिट क्या होगा, फोर्स। या तो आप आंसर यहीं छोड़ सकते हैं, या अगर आप इसे डिवाइड देना चाहते हैं तो आप इसे डिवाइड करके भी लिख सकते हैं। 22 से डिवाइड दे रहे हैं, पहले 2 डिजिट को 3 टाइम्स 66, 4 0 1 टाइम्स 22 18, ये 0 4 8 टाइम्स, 8 2 जा 16, 8 2 जा 16 और 1 17, 4 0, that means 1। या आप इसे अप्रॉक्स 3181 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर के फॉर्म में लिख सकते हैं। ये आपका अप्रोक्सीमेट आंसर आएगा, आप इसे डिवाइड करके और डेसिमल में भी जा सकते हैं। तो ये आपका सिंपल सा एग्जाम्पल था, सिंपल सा एक प्रॉब्लम था, numericals था, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस पे बेस्ड। तो इस तरह के अगर क्वेश्चन आएंगे तो आपसे बन जाएंगे। तो ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन और भी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। आज यही रखते हैं, thank you. आइए आज हम एक नए प्रॉब्लम के साथ क्लास को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन दिया हुआ है कि consider a rod of a steel having radius of 8 millimetre and the length of 2 metre. If force of 150 K Newton stretches it along its length, then calculate the stress, comma, percentage strain in the rod if elongation in the length is 7.46 millimeter. आप क्वेश्चन को पहले दो बार पढ़िए, दो बार पढ़ने के बाद आप क्वेश्चन को समझने का कोशिश कीजिए कि क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन में क्या क्या दिया हुआ है, इसे आप नोट करने का कोशिश करें और फिर यह निकालने का कोशिश करें कि क्वेश्चन आपसे मांग क्या रहा है। <clears throat> आइए क्वेश्चन को समझते हैं कि एक स्टील का रॉड है, हमने माना कि यही एक स्टील का रॉड है जिसका रेडियस कितना है, ये जो क्रॉस सेक्शन का रेडियस है वो दिया हुआ रेडियस 8 मिलीमीटर का है और इसका लेंथ कितना है, इसका लेंथ है 2 मीटर का। अब एक फोर्स अप्लाई करते हैं, मान लेते हैं कि इधर से हम फोर्स अप्लाई करते हैं 150 के का, 150 के का इधर से हम लोग फोर्स अप्लाई करते हैं और क्या करते हैं, स्ट्रेच करते हैं, मतलब इसको खींचते हैं, इसको खींचते हैं और खींचने के बाद तो खींचने के कारण से इसके अंदर में एक स्ट्रेस डेवलप होगा, एक स्ट्रेस डेवलप होगा। हमने टेंसाइल स्ट्रेस पढ़ा था कि इसका लेंथ में इंक्रीजमेंट के कारण से जो स्ट्रेस डेवलप होती है उस स्ट्रेस को क्या कहते हैं, टेंसाइल स्ट्रेस कहते हैं। तो हमको उस टेंसाइल स्ट्रेस का वैल्यू चाहिए और जो strain आएगा इसमें, जो strain आएगा कब, जब लेंथ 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 कितना है, कितना इंक्रीज हो रहा है। जैसे पहले तो ये 2 मीटर का था, ओरिजिनली तो ये 2 मीटर का था, लेकिन इसको खींच करके हम लोग इतना लेंथ क्या किए हैं, इंक्रीज किए हैं, 7.46 मिलीमीटर का इंक्रीजमेंट किए हैं। तो हमसे वही पूछ रहा है कि परसेंटेज ऑफ strain कितना आएगा। तो पहले जो क्वेश्चन में दिया हुआ है पहले आप उसको नोट कीजिए कि क्या क्या आपको गिवन है।
गिवन में क्या दिया हुआ है, पहले आपको रेडियस दिया हुआ है 8 मिलीमीटर का। आप इसको मीटर में कन्वर्ट कीजिए। हमने बताया था कि मीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, 1000 से डिवाइड देते हैं। इसके बाद लेंथ, लेंथ कितना है, लेंथ है 2 मीटर का। फोर्स कितना है, 150 के। इस के का मतलब हमने बताया था कि इस के का क्या मतलब है, इस के का मतलब है 1000। जैसे अगर कहीं केजी रहता है, केजी को अगर ग्राम में कन्वर्ट करने का रहता है, यही ये केजी ये ग्राम, जैसे 1 केजी ले लिए तो ये जो के है इसका मतलब ही होता है 1000। जैसे 1 किलोमीटर डैश मीटर, तो यहाँ ये मीटर का तो मीटर ही है, ये जो के है, के का मतलब ही होता है 1000। तो ठीक यहाँ भी के का क्या मतलब होगा, के का मतलब यहाँ है 150 इंटू 1000 न्यूटन। इस चीज को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं 115 इंटू 10 का पावर 4 न्यूटन, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इसके बाद हमें दिया है elongation in length. Elongation in length का मतलब होता है कि लेंथ में कितना का इंक्रीजमेंट हुआ है। तो इंक्रीजमेंट मतलब डेल्टा एल कितना दिया हुआ है, 7.46 मिलीमीटर। इसको आप चेंज कीजिए मीटर में, ये कितना आएगा, 2 जीरो, तो पहले इस पॉइंट को हटाएं तो नीचे 2 जीरो और 1000, that means 3 to 5। इसको लिख सकते हैं 746 इंटू 10 to the power -5 इतना मीटर, ठीक है। अब इसको हम रब करते हैं तो हमें सबसे पहले स्ट्रेस चाहिए, और स्ट्रेस का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, we know that stress equal to what, stress equal to force by area, force by एरिया, फोर्स कितना है 15 into 10 to the power 4, area pi r square, value put कीजिए पाई 22/7, रेडियस, इस चीज को ऐसे भी लिख सकते हैं 8 by 10 to the power 3 का पावर 2 स्क्वायर। रेडियस, सिर्फ रेडियस जो इसके पहले हमने रेडियस लिख के दिखाया था, उस रेडियस को क्या किया है, उस रेडियस का वैल्यू सिर्फ यहाँ पुट किया है। अब इसे सॉल्व करने का कोशिश कीजिए, ये क्या होगा, 15 into 10 to the power 4 divided by 22/7 into 8 square by 10 to the power 6। ये 6 ऊपर जाएगा, ये 7 भी ऊपर जाएगा और नीचे 22 इंटू 8 स्क्वायर, 8 का स्क्वायर कितना 64। आप इसे सॉल्व करने का कोशिश करें, 15 7 जा 105 into 10 to the power 10 by 22 into 64। इसे आप कैलकुलेट करेंगे तो पाएंगे कि इसका वैल्यू अप्रोक्स आएगा 7.46 into 10 to the power 8 newton metre square. तो स्ट्रेस का वैल्यू कितना निकल के आया, इसे आप कैलकुलेट कर लेंगे। तो स्ट्रेस का जो वैल्यू आया है वो कितना आया, 7.46 into 10 to the power 8 newton metre square. ये आपका स्ट्रेस आया है। अब हमें strain को देखना है। strain हम लोग जानते हैं Again we know that a strain equal to what? A strain equal to change in length. आप strain जब हम लोग पढ़े थे तो strain में हम लोग डिटेल में देखे थे कि लॉन्गिट्यूडनल strain क्या होती है, वॉल्यूमेट्रिक strain क्या होती है, शेयरिंग strain क्या होती है। तो ये लॉन्गिट्यूडनल लेंथ से रिलेटेड है लॉन्गिट्यूडनल strain. तो लॉन्गिट्यूडनल strain का फॉर्मूला क्या था? Change in length by original length, by original length. Change in length, length में कितना का चेंजेज आया था, पहले मैं इधर मिटा दूं। क्या आपने यहां तक कॉपी कर लिया है? यहां तक आप समझ गए हैं? इसके बाद चेंज इन लेंथ याद रखिएगा, strain equal to change in length by original length. Change in length कितना? D del L by L. तो डेल एल कितना है? 746 by 10 to the power 5 हमने देखा था, और divided by original length 2 metre. इस चीज को ऐसे भी लिख सकते हैं 746 into 10 to the power minus 5 by 2। इस चीज को ऐसे भी लिख सकते हैं, 2 से आप डिवाइड दीजिए, 3 2 जा 6, 7 3 into 10 to the power minus 5। ये आया strain. Strain equal to this. क्या हमें strain चाहिए थी? नहीं, हमें चाहिए परसेंटेज ऑफ strain, परसेंटेज चाहिए, तो इसे परसेंटेज के फॉर्म में ले जाना है, सिंपल। ये परसेंटेज का साइन है और इसका मतलब होता है इंटू 100, तो आप इसे 100 से मल्टीप्लाई कर दें, 373 into 10 to the power minus 5 into 100। ये कितना निकल के आएगा? -5 plus 2, 373 into 10 to the power minus 3, minus 3। इस चीज को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, इस चीज को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, डेसिमल 1 2 3 डिजिट के बाद, मतलब 0.373%। तो strain कितना आया, इतना, और यही मेरा क्या आएगा आंसर, मतलब परसेंटेज ऑफ strain कितना आएगा, 0.373%। तो आपने स्ट्रेस और strain दोनों को निकालने, आपने देखा कि कैसे हमने strain और स्ट्रेस दोनों को निकाला, ठीक है। तो आज का क्लास यहीं समाप्त करते हैं। Thank you. Question already discuss कर चुका है स्ट्रेस और strain का। आज थर्ड क्वेश्चन लेते हैं और ये क्वेश्चन नीट का पूछा हुआ है, नीट में पूछा हुआ है। तो थर्ड क्वेश्चन को पहले अच्छे से समझने का कोशिश करते हैं कि थर्ड क्वेश्चन कहना क्या चाहता है और हमसे क्या पूछ रहा है कि if the angle of shear is 30 degree, angle of shear कितना है, 30 डिग्री है, फॉर या क्यूबिकल बॉडी, बॉडी कैसा है, क्यूब शेप में है, चेंज इन लेंथ, और उस पर चेंज लेंथ कितना चेंज हो रहा है, 250 सेंटीमीटर का। तो हमसे पूछ रहा है कि volume of this cubical body, जो वॉल्यूम होगा उस क्यूब का, उस क्यूब का वॉल्यूम कितना होगा। तो पहले तो ये लिखो कि इसमें दिया क्या क्या है। Given angle of shear, angle of shear, इसको थीटा से डिनोट करो, theta equal to what, 30 degree. Length में कितना चेंज आया है, तो change in length delta L, change in length delta L, ये कितना दिया हुआ है, 250 सेंटीमीटर। इसको मीटर में कन्वर्ट करते हैं, तो मीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या क्या करेंगे, 100 से डिवाइड देंगे। तो इसी चीज को 250 बाय 100 मीटर, ये कितना आएगा, 250 मीटर। और अब हमसे क्या पूछ रहा है, वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ किसका, क्यूब का, ये कितना, क्वेश्चन मार्क। हमसे वॉल्यूम ऑफ क्यूब ही निकालना है। अच्छा, क्यूब का पहले आउटर फेस देखते हैं, जो सामने वाला फेस है उसको देखते हैं। जैसे ये क्यूब का हम सामने वाला फेस लिए, ठीक है, इधर से क्या किया कि इधर से फोर्स अप्लाई किए। फोर्स अप्लाई करने के बाद क्या होगा कि ये जो पोर्शन यहां था वो मूव करके यहां आएगा, कि इस पोर्शन पे मूव किया, तो जितना इधर मूव किया ठीक उतना ही इधर भी मूव करेगा।
ठीक है। ये एंगल को मान लेते हैं कि एंगल कितना है, थीटा, तो ये एंगल भी कितना होगा, थीटा, ठीक है। अब इसका कुछ नाम देते हैं, जैसे ए है, ये बी है, ये पॉइंट सी है, ठीक है। तो इधर से जब फोर्स अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ कुछ एंगल में चेंजेज आया है और बी पॉइंट कहाँ डिस्प्लेस होकर चला गया है, सी पॉइंट तक। तो कितना लेंथ में, इसका लेंथ में कितना चेंजेज आया है, तो हम कह सकते हैं इस फोर्स को अभी हटा रहे हैं कि ये जो बदलाव आया है, चेंज जो हुआ है वो हुआ है डेल्टा एल का, डेल्टा एल का यही चेंज हुआ है। ये पोर्शन को हम लोग क्या किए थे, फिक्स रखे थे। आप शियरिंग strain में पढ़े हैं, इसी केस को आप शियरिंग strain में देखे हैं, तो सेम वही केस। और ए से लेकर बी तक कितना लेंथ, एल लेंथ है, ए से लेकर बी तक का लेंथ कितना है, एल लेंथ है, ठीक है। ये एंगल यहां कितना होगा, ये 90 डिग्री। जब इस ट्रायंगल में हम लोग लेते हैं कि in triangle ABC angle B कितना है, एंगल बी 90 डिग्री। तो ये 90 डिग्री के सामने वाला क्या होता है, हाइपोटेनस, और ये एंगल के सामने वाला P होगा और इधर वाला B होगा। तो यहां अगर हम tan theta use करते हैं, tan theta equal to क्या आएगा, BC by AB, क्योंकि हम लोग जानते हैं tan theta equal to क्या होता है, P by B, ठीक है। तो BC का वैल्यू कितना है, पहले आप थीटा कितना था इसके पहले जो लिखे थे, थीटा 30 डिग्री, तो tan 30 equal to BC कितना है, डेल एल, और AB कितना है, L। इसको सॉल्व करना पड़ेगा, तो इसको यहां से रब करते हैं। tan 30 का वैल्यू हमको पता है कितना होता है, 1/√3। डेल एल कितना है, 2.5 मीटर, एल का एल, क्रॉस मल्टीप्लाई करो इसको इससे और इसको इससे cross multiply, therefore L is equal to what, 2.5 √3, इतना ही मीटर आएगा, ठीक है। ये लेंथ निकल के आया है, हमको निकालना क्या है, volume, volume of the cube. तो वॉल्यूम ऑफ the cube क्या होता है, Volume of the cube, volume of the cube होता है एल क्यूब, लेंथ का power 3, length cube, side cube. इसी चीज को हम लोग पढ़े हैं, क्या होता है साइड क्यूब। तो साइड कितना निकल के आया 2.5 2.5 √3। अब इसका क्यूब करेंगे तो वॉल्यूम निकल जाएगा, तो इसका क्यूब करते हैं 2.5 √3 का पावर 3, ठीक है। इसको सॉल्व करिए, इसको सॉल्व करने के बाद कितना आएगा 2.5 का क्यूब मतलब 2.5 into 2.5 into 2.5 into √3 का cube, √3 into √3 into √3, 25 into 25 कितना होता है 625 इंटू ये 25, √3 इंटू √3 3 और ये √3। इसको मल्टीप्लाई कीजिए, मल्टीप्लाई करने के बाद कितना आएगा, मल्टीप्लाई आप कीजिए, हम करके देख रहे हैं, ये अप्रॉक्स आएगा 81.189 मीटर क्यूब। ये वॉल्यूम हमने कैलकुलेटर से किया है, बट आप नहीं करोगे, आप साइड में कैलकुलेट करके देखोगे, हमारे पास टाइम की कमी है, ठीक है, आप लोग ऐसा नहीं करोगे। तो इसको सिंपली क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो मल्टीप्लाई करके जो वॉल्यूम निकल के आएगा वो वॉल्यूम कितना होगा 81.189 मीटर क्यूब। और हमसे पूछ भी क्या रहा था, हमसे क्यूब का ही वॉल्यूम पूछ रहा था, तो यही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। That's all.